नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारी YouTube channel Jeet technical education में। फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं, अगर आप जवाहर navodaya vidyalaya का क्लास सिक्स का ऑनलाइन फॉर्म फिल कर रहे हैं तो आपको पता होगा कि ऑनलाइन फॉर्म फिल करने से पहले एक सर्टिफिकेट आपको जो कि नवोदय की तरफ से उसे डाउनलोड करना है और डाउनलोड करने के बाद में उसमें कुछ डिटेल आपको फिल करनी होगी और सारी डिटेल फिल करने के बाद में आपको उसे रजिस्ट्रेशन करने के बाद जहां डॉक्यूमेंट अपलोड करने का ऑप्शन है उन डॉक्यूमेंट में उसे भी अपलोड करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो सर्टिफिकेट फॉर्म है कुछ इस प्रकार से है। तो इसमें क्या-क्या डिटेल कहाँ पे फिल करना है सारी जानकारी आपको मैं इस वीडियो में देने वाला हूँ, तो इसलिए वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। और अगर रजिस्ट्रेशन फॉर्म फिल करने का प्रोसेस जानना चाहते हैं तो उसके लिए मैंने एक अलग से वीडियो बना रखा है, उसका लिंक आपको हमारे इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप उसे भी देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, जब आप इस सर्टिफिकेट फॉर्म को डाउनलोड करेंगे तो डाउनलोड होने के बाद में ये सर्टिफिकेट फॉर्म आपके सामने कुछ इस प्रकार से खुल के आ जाएगा। तो मैं आपको पूरा सर्टिफिकेट फॉर्म दिखा दे रहा हूँ। तो आपसे इसमें कुछ डिटेल मांगी गई है जिससे कि आपको इसे पेन से फिल करना होगा। तो क्या-क्या चीज़ें आपको कहाँ पे फिल करनी है मैं आपको स्टेप बाय स्टेप करके बता देता हूँ। तो इसके लिए आपको इसका एक प्रिंट आउट निकलवाना होगा। प्रिंट आउट निकलवाने के बाद में सबसे पहले आपको यहाँ पे एक पासपोर्ट साइज फ़ोटो चिपकाना होगा। जिस भी कैंडिडेट का आप रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं उसका यहाँ पे फ़ोटो चिपकाना होगा। उसके बाद उस कैंडिडेट का नाम यहाँ पे डालना है, साथ ही उस कैंडिडेट का स्कूल का नाम डालना है जहाँ से वो कक्षा पाँचवीं की पढ़ाई कर रहा है। उसके बाद जब आप नीचे जाएंगे तो यहाँ पे name of candidate in block letters, candidate का नाम डालना होगा कैपिटल लेटर में। उसके बाद उसके फादर का नाम कैपिटल लेटर में, फिर मदर का नाम कैपिटल लेटर में। उसके नीचे है name of the guardian and relationship if any, तो यहाँ पे गार्जियन का नाम डालना होगा, साथ ही उसके साथ आपका क्या संबंध है आपको उस चीज़ को भी यहाँ पे मेंशन करना होगा। उसके बाद नीचे आप जाते हैं तो यहाँ पे है डेट ऑफ बर्थ, यानी कि जन्मतिथि डालनी होगी। तो आपको कैंडिडेट की जन्मतिथि डालना है, यहाँ पे डेट, मंथ और ईयर में फिल कर देना। उसके बाद इनवर्ड शब्दों में भी आपको जन्मतिथि यहाँ पे फिल करनी होगी। उसके बाद में नीचे जाएंगे तो यहाँ पे आपको जेंडर अपना सेलेक्ट करना होगा, यानी कि आपका कौन सा जेंडर है तो उस हिसाब से आप टिक लगा देंगे। अगर आप बॉय हैं तो बॉय पे लगाएंगे, गर्ल हैं तो गर्ल पे लगा देंगे, या फिर ट्रांसजेंडर है तो ट्रांसजेंडर पे लगा देंगे। उसके बाद आपसे कैटेगरी पूछी गई है, आपको अपनी कैटेगरी सेलेक्ट करना है। अगर जनरल है तो जनरल पे क्लिक कर देंगे, एससी है तो एस एस सी पे, एस टी है तो एस टी पे, अगर ओ बी सी है तो ओ बी सी पे। तो इस प्रकार से आप टिक मार्क लगा लेंगे। उसके बाद में यहाँ से आपसे पूछा गया अगर आपके अंदर डिसेबिलिटी है और किस टाइप की डिसेबिलिटी है, आपको उस हिसाब से उसे टिक लगा देना है। यहाँ पे देख सकते हैं फिजिकली हैंडीकैपेड या फिर विजुअली है या फिर हियरिंग, तो आप अपने हिसाब से जो भी है आप उस हिसाब से यहाँ पे टिक मार्क लगा लेंगे। अगर नहीं है तो उसे वैसे ही छोड़ देंगे। उसके बाद में यहाँ से आपका आइडेंटिफिकेशन मार्क मांगा गया है। अगर आपके अंदर कहीं पर भी कटा फटा या फिर तिल का निशान है तो आप जो है अपना एक आइडेंटिफिकेशन मार्क यहाँ पे डाल देंगे। उसके बाद में प्रेजेंट एड्रेस यहाँ पे फिल करना होगा, प्रेजेंट पोस्टल एड्रेस, तो यहाँ पे आपको गांव का नाम, विलेज नेम, फिर साथ में पोस्ट नेम, साथ ही डिस्ट्रिक्ट, यानी कि आपका जो पोस्टल एड्रेस है पूरा पोस्ट नेम वगैरह सारा कुछ डाल के यहाँ पे फिल कर देंगे। उसके बाद में मोबाइल नंबर डाल देना है, उसके बाद यहाँ पे ईमेल आईडी फिल कर देना है। उसके बाद नीचे जाते हैं तो आपसे आपकी नेशनैलिटी पूछी गई, तो अगर आप इंडिया के हैं तो यहाँ पे इंडियन लिख देंगे। और रिलीजियन में अगर आप जो है हिंदू हैं तो हिंदू लिख देंगे, मुस्लिम हैं तो जो है मुस्लिम लिख देंगे, सिख हैं तो सिख लिख देंगे यहाँ पे रिलीजियन में। उसके बाद नीचे आप जाते हैं तो यहाँ पे पूछा गया है मीडियम ऑफ एग्जामिनेशन, आप किस यानी कि मीडियम में अपना एग्जाम देना चाहते हैं, तो उसके लिए अगर आप हिंदी में देना चाहते हैं तो यहाँ हिंदी लिख देंगे, इंग्लिश में देना चाहते हैं तो आप यहाँ पे इंग्लिश लिख देंगे, यानी कि जिस भी मीडियम में आप एग्जाम देना चाहते हैं आप उसे यहाँ पे मेंशन कर देंगे। उसके बाद जब आप थोड़ा सा नीचे आते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं लिखा है particulars, class third, class fourth और क्लास फिफ्थ, यानी कि आपने कक्षा तीसरी, चौथी और पाँचवीं की पढ़ाई जहाँ से भी कर रहे हैं उसकी कुछ आपसे डिटेल मांगी गई है जिसे कि आपको फिल करना होगा। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले क्लास थर्ड की बात कर लेता हूँ। तो जैसे आपने क्लास थर्ड जिस भी स्कूल से किया है वो स्कूल किस विलेज में है, यानी गांव का नाम या फिर प्लेस का नाम आपको यहाँ पे फिल करना होगा। उसके बाद वो रूरल क्षेत्र में है अर्बन आपको यहाँ पे डालना होगा। साथ ही आपने उस यानी कि क्लास थर्ड की पढ़ाई के लिए आपने कब ज्वाइनिंग लिया, किस मंथ ईयर में आपको यहाँ पे डालना होगा, और आपने क्लास थर्ड को कब पास किया उसका मंथ ईयर यहाँ पे फिल करना होगा। नेम ऑफ द ब्लॉक, उस यानी कि वो स्कूल किस ब्लॉक में है यहाँ पे देना होगा। नेम ऑफ द डिस्ट्रिक्ट आपको यहाँ पे ज़िले का नाम देना होगा। नेम ऑफ द स्टेट आपको यहाँ पे स्टेट का नाम दे, देना होगा। सेम इसी प्रकार से अगर आप सेम स्कूल से चौथी क्लास भी किए हैं तो आप उसे डाल सकते हैं, अगर किसी अलग स्कूल से है तो आप अलग तरीके से डाल सकते हैं। उसी प्रकार से आप कक्षा पाँचवीं का भी फिल कर देंगे। ये चीज़ें फिल करने के बाद आप नीचे जाएंगे तो आपको यहाँ पे कुछ गाइडलाइंस दिए गए हैं, आपको इन चीज़ों को फल पढ़ लेना है। उसके बाद में यहाँ पे कैंडिडेट का सिग्नेचर यहाँ पे कर देना है और पेरेंट्स का सिग्नेचर यहाँ पे, सिग्नेचर आप पेरेंट पे यहाँ पे कर देना है। ये सिग्नेचर करने के बाद में आपको स्कैन करके जो है इस डॉक्यूमेंट को जो है अपलोड कर देना है। तो इस प्रकार से आप नवोदय के द्वारा जारी किए गए सर्टिफिकेट फॉर्म को ईजिली घर बैठे भर सकते हैं। तो आई होप ये वीडियो आप लोगों को ज़रूर अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही अपने फ्रेंडों के साथ शेयर कर दें। Thank you.